नमस्कार साथियो एक नए वीडियो में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में जिन्होंने अभी तक कोलेज एजुकेशन से मिलने वाली स्कोलर्शिप की योजना का आवेदन नहीं किया है उनके लिए एक अच्छी सूचना है पंदरा एक दो हजार तेज तक इस योजना की लाज डिट बढ़ा दी गई है कम्पलीट पीडियाप आपके सामने ओपन है फस्टियर के लगबग सभी स्टूडेंट इस चात्रूर्थी योजना को अपलाई कर सकते हैं साथ प्रतिसत से अधिक यदि आपने बारवी क्लास में अंक प्राप्त किया है तो आप OBC, Journal, SC, ST सभी कर्टिगरी के चात्र इस फारम को अपलाई कर सकते हैं ये आपके लिए आज के वीडियो में पहली सूचना दी दूसरी सूचना कोले सम्मंदी जो चात्र वर्तमान में सेकंडर या थर्डियर या M.A.Final या M.A.C.Final में अध्यन रहते हैं और उन्होंने अपनी एडमिसन फीस जुलाई अगस्ट के अंदर यदि जमा नहीं कराई है तो E.M.T.R. के माद्यम से 26,12,2022 से 10,1,2023 तक जमा कराई जा सकती है ये सूचना एक्जाम फोरम भरने के लिए नहीं है सिर्फ एडमिसन फीस जो जुलाई अगस्ट में बरी गए थी जिन्होंने पहले नहीं बरी ये उन्हीं को दुबारा बरनी है यदि आपने ये फीस पहले नहीं बरी है तो आप अपनी फीस भर सकते हो जिन्होंने पहले एडमिसन फीस जमा करा दी है उनको दुबारा से ये फीस जमा कराने के आव सकता नहीं है यदि आपने अपनी एडमिसन फीस जमा नहीं कराते है तो आप बाद में रेगुलर इस्टुडेंट के जगे आप नोन कोलेज इस्टुडेंट हो जाओगी आपका फोरम रेगुलर से नहीं लगेगा आपको नोन कोलेज से लगेगा यदि आपको ये छोटी से जानकर ये अच्छे लगे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना धन्यवाद